हेलो दोस्तों, मैं ओम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel the A one study पर। तो आज की अपडेट क्या है, china ने america को वार्न किया है, चेतावनी दी है taiwan इशू को लेकर, बोल दिया है युद्ध के लिए तैयार रहें। अपडेट बताएंगे उससे पहले ये हमारा telegram है, इसका स्कैन कोड आप इसको स्कैन करके भी हमारे telegram लिंक से जुड़ सकते हो। यदि यहाँ से कनेक्ट नहीं हो पाता तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होता है, आप वहाँ से भी कनेक्ट हो सकते हो। चलते हैं, मैंने आप लोग को कल ही बताया था अपने सेशन में कि चीन ने taiwan को चारों तरफ से घेर लिया है। क्या china वहाँ पर अटैक करने वाला है? मैंने एक एक करके आप लोग को बताया, एक बार रिमाइंड करा देता हूँ। वहाँ पर taiwan के अंदर इलेक्शन होते हैं, इन इलेक्शनों में रूलिंग पार्टी के प्रेसिडेंट जीत जाते हैं, वो भी लगातार तीसरी बार। जब वहाँ पर जीत जाते हैं तो ये अपने भाषणों में चीन के खिलाफ कुछ ऐसा बोलते हैं जो चीन को अच्छा नहीं लगता। जब चीन को अच्छा नहीं लगता तो चीन वहाँ पर देख सकते हो आप मिलिट्री भेज देता है, मिलिट्री ड्रिल करने की बात बोलता है और पूरे taiwan को चारों तरफ से घेर लेता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जब ये चुने जाते हैं माइकल जांग, ये वहाँ के प्रेसिडेंट है taiwan के, ये बोलते हैं कि China hold Taiwan war game. इस बात पर china के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो बोलते हैं ये भाषण काफ़ी डिसग्रेसफुल था और इस आधार पर china को ये समझ में आ गया कि taiwan को अब घेरने की ज़रूरत है और उस पर दबाव बनाने की ज़रूरत है, ऐसे ही उसने किया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि china ने सीधे सीधे taiwan को वार्न किया है युद्ध के लिए एज मिलिट्री ड्रिल, यानी युद्ध अभ्यास की बात वहाँ पर बोली गई है कि वहाँ पर युद्ध अभ्यास किया जाएगा, लेकिन वास्तव में युद्ध अभ्यास नहीं था। कि पोस्ट की गई है ये द हिंदू ट्विटर पर भी कि china ने सीधे सीधे बोला है taiwan से युद्ध के लिए और मिलिट्री ड्रिल वहां पर की जा रही है। बोला है साफ साफ कि जब तक पूरी तरह से taiwan को china के अंदर नहीं मिला लेते, china ऐसा करना नहीं छोड़ेगा। आप यहां पर देख सकते हो, मैंने दो पीछे भी बताया था आप लोग को कि ऐसा china ने 2022 में भी किया था और 2024 में भी किया था। जो 2024 में किया गया है ये 2022 से बिल्कुल ही विपरीत है। 2022 में किया गया था इसलिए क्योंकि वहाँ पर us की कोई विजिट होने वाली थी और जब विजिट होने वाली थी taiwan के अंदर, ये china को अच्छा नहीं लगा। और जब china को अच्छा नहीं लगा तो china ने वार्न किया था हम taiwan को चारों तरफ से घेरेंगे, युद्ध करेंगे, इस आधार पर कि us वहां पर विजिट ना करे, लेकिन us ने किया था। लेकिन 2024 में जो china ने किया है वो इतना अंदर तक taiwan के अंदर घुस चुका है जितना 2022 में नहीं घुसा था। आप देख सकते हो यहाँ पे साउथ चाइना सी है, यहाँ पर ईस्ट चाइना सी है, तो पूरी तरह से taiwan को घेर लिया है और युद्ध की धमकी दे दी है, आप सोच सकते हो। हालांकि मैंने पीछे बताया था कि china का जो मिलिट्री जो बजट है वो काफ़ी ज़्यादा अधिक है। यदि यहाँ पर देखा जाए china और taiwan के बीच में यदि कंपेयर किया जाए, ये china हो गया, यहाँ पर ये taiwan हो गया, यदि टोटल एक्टिव फोर्स देखें तो china और taiwan में कोई कंपेयर नहीं है। आप यहाँ पर देख सकते हो इसके लगभग 1.5 लाख के आसपास है और यहाँ पर लगभग 20 लाख के आसपास है, आप खुद देख सकते हो। यही इसका ग्राउंड फोर्स पे देखो, नेवी, एयरफोर्स, रिजर्व, इसमें कहीं भी दूर दूर तक taiwan कंपेयर नहीं कर सकता चीन के साथ। यहाँ पर तो रिजर्व के अंदर देखा जाए taiwan हल देखा जाए थोड़ा ऊपर है, China बहुत ज़्यादा पावरफुल है इस समय taiwan से। आप टैंक देख सकते हो, अड़तालीस सौ टैंक किसके पास है, चीन के पास, इसके केवल सात सौ पचासी है। एयरक्राफ्ट देख सकते हो लगभग पैंतीस सौ के आसपास, यानी चौंतीस सौ के आसपास। यहाँ पे देख सकते हो केवल पाँच सौ इकतीस। आप सबमरीन देख सकते हो उसके पास केवल चार है, china के पास उनसठ है। तो दूर दूर तक भी कोई कंपेयर नहीं है taiwan और china के बीच में, क्योंकि china बहुत पावरफुल है taiwan से। अब यदि यहाँ पे देखा जाए जो taiwan है, अब taiwan का जो टोटल डिफेंस बजट है वो कितना है, तो ये बिलियन डॉलर्स में बात की गई है। 2017 में देखें तो इसका लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास था, लेकिन धीरे धीरे taiwan ने बढ़ाना शुरू किया और बढ़ाते बढ़ाते 2024 में यदि इसका देखा जाए तो 600 बिलियन डॉलर के करीब इसका डिफेंस बजट है। और वहीं चीन का देखा जाए तो आप देख सकते हो ये ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट थी, ये पब्लिश की गई थी 2024 में ही। आप यहाँ पे देख सकते हो 2019 से 2024 के बीच में जो 2019 में था वो 1190 बिलियन युआन था। आप यहाँ पे देख सकते हो अब धीरे धीरे इसने बहुत तेज़ी के साथ बढ़ाना शुरू किया। अब वर्तमान में देखा जाए तो सोलह जिसमें पिछले साल की तुलना में 7.2 परसेंट की वृद्धि हुई है। चीन के जो मिलिट्री डिफेंस बजट है उसमें कितने 7.2 परसेंट की यहाँ पर वृद्धि की गई है। अब यदि आगे चलें तो china का जो मेंटेनेंस डिफेंस बजट है, यदि यूएस डॉलर में बात करें तो 231.4 बिलियन यूएस डॉलर है। पीछे बताया कि इस पिछले साल की तुलना में 7.2 परसेंट की यहाँ पर वृद्धि हुई है china के अंदर। आप खुद यहाँ पर देख सकते हो क्लियर ही। यदि इंडिया के साथ कंपेयर की जाए तो इंडिया का और china का जो कंपेयर है बजट का, इंडिया का काफ़ी लो है china के अकॉर्डिंग। अब भारत की बात करें तो भारत का जो मिलिट्री बजट है china के अकॉर्डिंग बहुत कम है। तो यदि 2024-25 में देखा जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो 2024-25 में जो भारत का है केवल 75 बिलियन डॉलर, और जहाँ उसका 200 से भी अधिक था किसका, चीन का। तो कोई कंपेयर नहीं है, भारत का बहुत कम है चीन के अकॉर्डिंग। अब यदि चीन के साथ taiwan का युद्ध होता है, अब taiwan का युद्ध होता है तो क्या हो सकता है, क्योंकि taiwan देखा जाए इसका पूरा पड़ोसी है और चीन पूरी तरह से taiwan पर अपना एक अधिकार चाहता है और taiwan को मानता है कि ये चीन का ही एक पार्ट है। अब चीन के जितने भी पड़ोसी देश हैं, चीन की किसी से नहीं बनती, चाहे वो साउथ कोरिया हो, चाहे वो जापान हो, चाहे यहाँ पे फिलीपींस हो। हालांकि फिलीपींस ने मैं पीछे सेशन में बताया था कि अपने कुछ हथियार उसने ब्रह्मोस भारत से भी खरीदी है, वो साउथ china से, यहाँ पे साउथ china से पड़ता है, यहाँ पे तैनात कर दिए चीन के खिलाफ, चीन के खिलाफ जो भारत से लिए हैं, जो कि चीन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। यदि taiwan के साथ युद्ध होता है चीन का, क्या साउथ कोरिया, जापान, फिलीपींस ये सभी एक साथ आएंगे? क्योंकि यदि युद्ध हुआ तो जापान पे भी इफेक्ट पड़ेगा, साउथ कोरिया पे भी इफेक्ट पड़ेगा और फिलीपींस पे भी इफेक्ट पड़ेगा, ये गारंटी है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये क्या तीनों देश एक साथ आके चीन का मुकाबला करेंगे? क्योंकि taiwan, जापान, फिलीपींस और साउथ कोरिया, इनका सपोर्टर कौन है? तो यूएस यानी america है, और america और china के बिल्कुल भी नहीं बनती। और china ने इस बात को लेकर जो बात कही है america से, सीधे सीधे चेतावनी दी है, और इसमें यूएस का क्या रिस्पॉन्स आया आप खुद यहाँ पर देख सकते हो कि US in no position to point finger at China on Taiwan questions, यानी यूएस ने सीधे सीधे बोल दिया वो इस हालात में नहीं है कि china पे उंगली उठा सके taiwan इशू को लेकर। और china ने सीधे सीधे america को धमकी दी है कि taiwan की स्वतंत्रता के बीच में ना अड़े, taiwan किसका हिस्सा है, चीन का हिस्सा है, यदि वो ऐसा करेगा तो बैकफायर हो जाएगा। आप यहाँ पे सोच सकते हो। तो हमारा अपडेट यहीं तक था, आप लोगों को कैसा लगा जरूर बताना। Thank you.